कतर में आठ भारतीय पूर्व नौसैनिकों को फांसी की सजा दी गई, जिसमें एक सेलर भी शामिल है और शामिल है एक बहुत बड़े कमांडर पूर्णेंदु तिवारी, जिनको 2019 में प्रवासी भारतीय सम्मान मिला था कतर और भारत के बीच में मधुर संबंधों के लिए। उनसे उस पर भी चर्चा करेंगे। पहले चर्चा करते हैं आखिर इन लोग को मृत्युदंड, इन पूर्व भारतीय नौसैनिकों को मृत्युदंड क्यों मिला है। उन पर आरोप लगा जासूसी का, ये आरोप लगा अगस्त 2022 पे। अगस्त 2022 में इन आठों पूर्व नौसैनिकों को, भारतीय पूर्व नौसैनिकों को उनके आवास से वहां की खुफिया एजेंसी उठाती है और ले जाती है पूछताछ के लिए, और पूछताछ उनको जेल में बंद कर देती है। फिलहाल हम कतर की चर्चा कर रहे हैं तो कतर की भौगोलिक स्थिति को भी जान लीजिए। कतर फिलहाल भारत के पश्चिम में स्थित है और पश्चिम देश से लगातार बड़ी बड़ी खबरें आ रही थी और इस बार भारत के लिए एक बड़ी खबर थी। कतर सऊदी अरेबिया का पड़ोसी, ओमान के पास मौजूद एक छोटा सा देश कतर, जो कि अपने पंख बहुत तेजी के साथ पसार रहा है दुनिया के अंदर। किस लिए? आतंकवादी संगठनों का सेंटर बनता जा रहा है कतर। कैसे बनता जा रहा है कतर? पहली बार जब तगड़ी चर्चाओं में आया सन 2022 फीफा वर्ल्ड कप के लिए, पर दोबारा चर्चाओं में आया जब अफगानिस्तान ने अमेरिका पर दबाव डालकर कहा कि अमेरिका और अफगानिस्तान के प्रतिनिधि बैठकर मीटिंग करेंगे कतर के दोहा में। कतर, कतर की राजधानी दोहा, दोहा में बैठ के मीटिंग करेंगे। फिर मालूम चलता है हिजबुल्लाह का ऑफिस भी कतर में मौजूद है। फिर मालूम चलता है हाल ही में इजराइल और हमास का जो युद्ध चल रहा है उसमें हमास के बारे में पता ही है आप सबको, हमास का ऑफिस भी कहां मौजूद है भैया? कतर में मौजूद है। इसी तरह कई सारे आतंकवादी संगठनों का ऑफिस कतर में मौजूद है। और कतर वाले भाई साहब ये कहते हैं कि हम तो हम वार्ता कराते हैं, हम मध्यस्थ मध्यस्थता काम करते हैं। आप मध्यस्थता काम करते हैं, सारे आतंकवादी संगठन के ऑफिस आपके यहां मौजूद हैं। चलिए, जब हम बात कर ही रहे थे कतर की, जब हम बात कर ही रहे थे कतर की, कतर की राजधानी दोहा की, तो मालूम चलता है आपको ये तो भैया आतंकवादी संगठनों का एक रिहायशी इलाका बनता जा रहा है, है ना। फिर आगे पहुंचते कतर में आठ भारतीय नौसैनिकों पर जासूसी के आरोप लगाए जाते हैं, साथ उनको वहां पर फांसी सजा जाती है। अच्छा, ये आरोप लगते कैसे? एक विशेष देश के लिए, एक विशेष देश के लिए, विशेष देश में वो है इजराइल। इजराइल के लिए वो लोग खुफिया जासूस बन के काम कर रहे थे, ऐसा आरोप लगाया जाता है उनके लिए। अच्छा, आप सोच रहे होंगे ये आठ लोग पहुंचे कैसे भैया कतर, ये आठ लोग कतर पहुंचे कैसे? तो मैं बताता हूं, ये आठों पूर्व नौसैनिक थे भारतीय, ठीक है, भारतीय नौसैनिक थे ये आठों। आठों रिटायरमेंट के बाद एक अल दहरा ग्लोबल इंटरनेशनल कंपनी थी कतर की, जिसको ज्वाइन करते हैं, ठीक है। इसका काम क्या था? अल दहरा ग्लोबल इंटरनेशनल, मैं नाम लिख देता हूं अल दहरा, अच्छा, आप जब इसको गूगल पर सर्च करेंगे अल दहरा को, तो मैं बता दूं अब अल दहरा नाम से कोई कंपनी आपको नहीं मिलने वाली है। इसकी वेबसाइट पहले ही बंद करके इसका नाम दहरा कर दिया गया था, और जो कि हाल ही में 27 मई दो हजार, सत्ताईस मई 2023 को बंद कर दी गई है। 27 मई 2023 को बंद करके। चलो बात करते हैं अल दहरा की। अल दहरा इंटरनेशनल कंपनी जो थी, टेक्नोलॉजी कंसल्टेंसी कंपनी जो थी, ये वहां के नौसैनिकों को प्रशिक्षण देने का काम करती थी और इसका जो सीईओ था, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर या जो इसका मालिक था, वो ओमान का नागरिक था, जो कि ओमान की एयरफोर्स में स्क्वाड्रन लीडर का काम करता था और वहां से रिटायर होकर के उसने अपनी कंपनी खोली। जिस सीईओ का नाम था खामिस अल, उस सीईओ का नाम था खामिस अल अलवी, खामिस, खामिस अल अलवी। उस सीईओ का नाम था खामिस अल अलवी, जो कि अल दहरा, अल दहरा टेक्नोलॉजी कंसल्टेंसी के लिए का सीईओ था। इसने क्या किया, इसने 8 भारतीय पूर्व नौसैनिकों को अपने के यहाँ नौकरी पर रखा। अच्छा, ये 8 भारतीय पूर्व नौसैनिकों के अलावा भी काफी सारे भारतीय वहां पे ऑलरेडी काम करते थे, पर इन 8 भारतीय नौसैनिकों को कतर की नौसेना के प्रशिक्षण के लिए रखा गया, कतर की नौसेना के प्रशिक्षण के लिए रखा गया, जिसमें से मैंने थोड़ी देर पहले नाम लिया था पूर्णेंदु तिवारी जी का। पूर्णेंदु तिवारी जी, मैंने कहा एक मुख्य नाम है कमांडर पूर्णेंदु तिवारी, कमांडर पूर्णेंदु तिवारी। ये पूर्णेंदु तिवारी कौन थे? इनको सन 2019 में प्रवासी भारतीय सम्मान मिला था, प्रवासी भारतीय सम्मान मिला था। आपको मैं बता दूं, शायद फोटो आगे लगी होगी, ये है वो पूर्णेंदु तिवारी जी जिनको प्रवासी भारतीय सम्मान मिला हुआ था। यही है वो पूर्णेंदु तिवारी जी जिनको प्रवासी भारतीय सम्मान मिला था। सुषमा स्वराज जी साथ में खड़ी थी उस वक्त, भारत की विदेश मंत्री सुषमा स्वराज जी हुआ करती थी। अभी वर्तमान परिस्थितियों में विदेश मंत्री एस जयशंकर प्रसाद है, पूर्व राजनयिक है, आपको पता है। और जब से वो भारत में आए उनको द्वितीय जेम्स बॉन्ड की उपाधि दी गई और भारतीय संबंध विदेशों के साथ लगातार मजबूत होते जाए गए हैं। ये पहला चैलेंज उनके सामने इस तरह का आया क्योंकि इस तरह घटना हुई है। इसके बाद मैं जब पूर्णेंदु तिवारी चर्चा कर रहा हूं, उसके साथ मैं उन सात लोग की और चर्चा करूंगा जो वहां पर जिनको हाल ही में फांसी दी गई, जिसमें captain Navjot Singh Gill, captain Saurabh Vashisht, Purnendu Tiwari ji, captain Virendra Kumar Verma ji, cap commander Sugunakar Pakala ji, साथ में कमांडर संजीव गुप्ता, कमांडर अमित नागपाल और नाविक रागेश सेलर रागेश भी शामिल है। टोटल आठ लोग हैं। ये आठों एक कंपनी के लिए काम कर रहे थे, ये आठों एक कंपनी कंपनी के लिए काम कर रहे थे। इस कंपनी का नाम था, इस कंपनी का नाम था अल दहरा, अल दहरा, अल दहरा।
है ना। और इसके जो सीईओ थे वो ओमान के नागरिक थे और ओमान की एयरफोर्स में स्क्वाड्रन लीडर, स्क्वाड्रन लीडर के रूप में कार्य कर रहे थे। क्या नाम था उनका मेरे भाई? खामिस अल, खामिस अल। और खामिस अल इस कंपनी के मालिक थे। फिलहाल कहा जाता है पूर्णेंदु तिवारी को एमडी की जिम्मेदारी मिली थी, मैनेजिंग डायरेक्टर की जिम्मेदारी मिली थी, और ये ओमान के जो वहां के नौसैनिकों को ट्रेंड करते थे उसमें सबसे वरिष्ठ रूप में पूर्णेंदु तिवारी जी काम करते थे। ठीक है, अब होता क्या है, 2019 सॉरी 2022 अगस्त 2022 में इन आठ लोग की गिरफ्तारी होती है। अभी जब आप देखोगे ना 2019 में पूर्णेंदु तिवारी जी को सम्मान मिला था 2019 में, है ना। अब सम्मान किस लिए मिला? सम्मान मिला था भारत और कतर के बीच में अच्छे संबंध स्थापित करने के लिए, एक एक शानदार संबंध स्थापित करने के। संबंध किस बिहाफ पर स्थापित कर रहे थे? उस इस बिहाफ पर या फिर उसका संबंध स्थापित करने का जो सिस्टम था वो ये था कि वहां के नौसैनिकों को वो ट्रेंड कर रहे थे और सबसे अच्छी तरह से ट्रेंड कर रहे थे। इस चीज का दावा खुद कतर ने किया कि पूर्णेंदु तिवारी जी भारतीय नौसैनिकों को एक सबसे एक सटीक तरीके से ट्रेनिंग करा रहे हैं, है ना। उसको लेकर के पूर्णेंदु तिवारी सम्मान मिला। अब मैंने बताया ना, कतर जहां भैया ज्यादा आतंकवादी, वहां पर खुफिया एजेंसी भी सतर्क रहती हैं, कई सारी खुफिया एजेंसी सतर्क रही होंगी, उसे पूर्णेंदु तिवारी जी हाईलाइटेड हुए मेरे ख्याल से, जहां तक मुझे लग रहा है। हम लोग इतना डीप नहीं जान सकते, कई सारे पिक्चर्स वगैरह देखी होंगी आपने, कई सारे टाइगर वो देखी होगी, tiger one, tiger two, tiger three भी शायद आ रही है, कई सारा इस वो देखा होगा आपने कैसे स्पाई काम करते हैं, जासूस काम करते हैं। बस कुछ वैसे ही खतरनाक रहता है, वहाँ थोड़ा कम दिखाते हैं, यहाँ ज़्यादा रहता है, समझ में नहीं आता कौन क्या है। फिलहाल अब पूर्णेंदु तिवारी थे भारतीय, है ना। अब देखिए इन पे आरोप क्या लगता है, इन पे पूर्णेंदु तिवारी पे आरोप लगता है कि ये इजराइल को इजराइल को कतर का कतर का एक सीक्रेट दे रहा है। वो सीक्रेट क्या था? वो सीक्रेट था भाई कतर अपनी पनडुब्बियों पर एक विशेष केमिकल की कोटिंग कर रहा था। उस केमिकल की कोटिंग से वहां की पनडुब्बियों की क्षमता में असीमित विस्तार हो रहा था। उन्होंने ये आरोप लगाया कि ये आठ लोग मिल करके ये सारी जानकारी उस अमेरिकी सॉरी इजरायली गवर्नमेंट को दे रहे हैं, इजरायली स्पाई हैं, इजरायली जासूस हैं। ठीक है, फिलहाल अगस्त 2022 में इन सबकी गिरफ्तारी होती है, उसमें वहां का सीईओ जो था अल दहरा कंपनी का वो भी गिरफ्तार होता है। पर पर 30 दिन तक इस चीज की जानकारी किसी को भी नहीं प्राप्त होती थर्टी डेज तक। जानकारी प्राप्त होती कब? अक्टूबर 2023 में, जब अल दहरा अल दहरा कंपनी के सीईओ ओमान ओमान को ओमान को वहां से छोड़ दिया जाता है। तब क्या होता है? तब नाम आता है मीतू भार्गव। तब नाम आता है मीतू भार्गव। मीतू भार्गव जो कि पूर्णेंदु तिवारी जी की बहन थी, ये ट्वीट करती हैं पीएमओ इंडिया को, साथ ही में ट्वीट करती हैं विदेश मंत्रालय को। मैं दिखाना चाहूंगा, ट्वीट करती हैं भारत सरकार को, विदेश मंत्रालय को, सभी को ट्वीट करती हैं और कहती हैं कि ये पूर्व नौसेना अधिकारी देश का गौरव है और मैं फिर से हमारे माननीय प्रधानमंत्री से हाथ जोड़कर अनुरोध करती हूं कि अब समय आ गया है कि उन सभी को बिना किसी देरी के तुरंत भारत वापस लाया जाए। ये ट्वीट कब का था? ये ट्वीट था अक्टूबर 2022 का, जब जब अल देहरा कंपनी के मालिक को छोड़ा गया था। उसके बाद भारत सरकार और विदेश मंत्री एस जयशंकर प्रसाद कहते हैं कि हम लगातार कतर की सरकार के साथ संबंध में हैं, बातचीत कर रहे हैं उनसे और हमने उनसे नरमी बरतने के लिए कहा है। अब यहाँ एक प्रश्न उठता है, क्या भारत के पूर्व नौसैनिक वहां पर इजराइल के लिए इजराइल के लिए जासूसी काम कर रहे थे? फिलहाल इस चीज पर कुछ भी कहना बहुत कठिन होगा और संभवतः हम कहने की स्थिति में भी नहीं है, कोई भी कहने की स्थिति में नहीं हो सकता है। मुझे तो सिर्फ ये लग रहा है कि पूर्णेंदु तिवारी जी जिस हैसियत के साथ बढ़ रहे थे, भारत और कतर भी संबंध अच्छे कर रहे थे, वो शायद रहा हो कुछ आतंकवादियों को रास ना आया हो, इस कारण ऐसा कुछ किया गया। और फिलहाल अभी अभी के लिए आप ये जानिए कि उनको 16 अक्टूबर, कल के दिन, कल की तारीख यानी 26 अक्टूबर दिन गुरुवार को मृत्युदंड की सजा दी गई हुई है। अब भारत के पास क्या ऑप्शन है? भारत या तो जाएगा सीजेआई, है ना, भारत या सॉरी आईसीजे, माफी चाहूंगा, भारत जाएगा ICJ, international court of justice जाएगा, जिसका ऑफिस हेग में है, जिसकी स्थापना 26 जून 1945 में हुई थी। भारत जाएगा सीधा आईसीजे में और वहां पे अपील करेगा, साथ ही या तो वो यूएन से दबाव डलवाएगा। मैं आपका एक ध्यान एक और आकर्षित करूंगा, आपको सन 2013 या 12 के में इटली वाला एक कांड शायद याद हो, उस इटली वाले केस में हुआ था कि सिंगापुर से मिस्र की ओर इटली का एक जहाज जा रहा था। इस जहाज में ऑयल था, कहा गया ऑयल टैंकर जहाज है जो कि सिंगापुर से मिस्र की ओर जा रहा था। उसमें क्या था, केरला के कुछ नाविक, केरला कुछ मछुआरे, दो लोग थे फिलहाल, दो मछुआरे डीप समुद्र में, गहरे समुद्र की ओर जाते हैं मछली पकड़ने के लिए। वहां पर वो इटली के दो नौसैनिक उनकी गोली मारकर हत्या कर देते हैं। जैसे ही ये मालूम बात कोस्ट गार्ड को मालूम चलती है, वो उस जहाज को तुरंत अपने कब्जे पे लेते हैं और लाके केरला पे खड़ा कर लेते हैं, केरला के तट पे खड़ा कर लेते हैं। उसके साथ ही उन दोनों, दो दिन बाद उन दोनों नौसैनिकों को हम अरेस्ट कर लेते हैं, उन दोनों इटली के नौसैनिकों को हम अरेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद हम उन पे यहाँ पर केस चलाते हैं। परंतु 25 दिसंबर को उन्होंने छुट्टी मांगी कि हमको देश जाना है क्रिसमस छुट्टियों के लिए, क्रिसमस मनाने के लिए हमारे परिवार साथ, उनको छुट्टी दी जाती है एक मुचलके के साथ में, वो वापस आते हैं। फिर अगले साल इटली में चुनाव थे, वो चुनाव में भी जाते हैं, चुनाव में वोट डालते पर वापस नहीं आते हैं, जिसमें भा, भारतीय कोर्ट ने, भारतीय केरला हाई कोर्ट ने इटली के राजदूत को तलब किया, उससे बातचीत करी, उसके बाद वो भारत आते हैं पर एक संधि के साथ कि इन पे इनको मृत्युदंड नहीं दिया जाएगा। बाद में 10 करोड़ रुपए उन्होंने दिए, 10 करोड़ रुपए उन्होंने दिए, टेन सी आर, दस करोड़ रुपए उन्होंने दिए, जिसमें चार चार करोड़ रुपए दो नाविकों, उन दो मछुआरे के परिवारों को दिया गया, साथ में 2 करोड़ रुपए उस नाव के मालिक को दिया गया था, है ना। भारत तो रियायत बरतता है चीज़ों को लेकर के, भारत विदेश कूटनीति को समझता है, उसने उस परिवार से बात करके उनसे हामी भर के ये कार्य किया था। परंतु इसके विपरीत कतर में उन आठ नौसैनिकों ने उन आठ नौसैनिकों ने कई बार जमानत याचिका डाली, कई बार उनकी बहन मीतू भार्गव ने काउंसलर के द्वारा वहां पे अपील करी कि मुझे काउंसलर द्वारा मेरे भाई से मिलवाया जाए, उनसे कई बार अपील करी, उस अपील को ठुकराया गया, उनकी जमानत अर्जी को वहां के राजा ने खारिज कर दिया, वहां की सरकार ने खारिज कर दिया। उसके बाद आज तक उनको बाहर निकलने का मौका नहीं मिला है। क्या कतर विदेशी दबाव को नहीं समझता है? क्या कतर विदेश नीतियों को नहीं समझता है? ये समझ से परे है, पर भारत इस पर सख्त एक्शन लेगा। एस जयशंकर प्रसाद इंतजार कर रहे हैं वहां की उस रिपोर्ट का, जिस रिपोर्ट के आधार पर उनको फांसी की सजा दी गई है। जल्दी मिलेंगे नए अपडेट्स के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much.